कौन चीज़ के लिए? अरे धमकी धुमकी, हम बनिया का बेटा है, बैकवर्ड का बेटा है, हम क्या धमकाएंगे किसी को? लेकिन निवेदन करना होगा ना, बोलना होगा ना भाई, कार्यकर्ता के लिए, जनता के लिए, उसी के लिए ना जनता चुनी है कि क्या करें, कंबल ओढ़ के सूत जाएं। आपको यदि if you want ask any other type of question so you will be ask, but इसके बाद नहीं जाना।
Safar Naya Bharat के satta or sawal सीरीज में आपका स्वागत है। आए दिन आप देखे होंगे कि झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री श्री banna gupta का Video Viral हुआ था और आज आप देखेंगे तो आज भी एक Video Viral हुआ है जिसमें पत्रकार बंधुओं से कुछ बातें करते नजर आ रहे हैं। वहीं पे जब सवाल उठता है कि स्वास्थ्य मंत्री का मकसद जो होता है और दायित्व जो होता है वो पूरे राज्य भर में स्वास्थ्य विभाग को देखने का काम होता है। झारखंड में आप यदि गांवों में अपना नजर को लेकर के जाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा जो भी स्वास्थ्य केंद्र बना हुआ है वो सिर्फ देखने के लिए है। वहां पे ना लोगों का इलाज हो पाता है, ना ही लोगों का वहां से कुछ सुविधा उपलब्ध हो पाता है। आखिर ये चीज सिर्फ देखने तक ही सिमट करके रहा हुआ है। वहीं पे आप बात कर लीजिए बड़े-बड़े अस्पताल, जितने भी सदर अस्पताल हैं सभी का जर्जर अवस्था में है। लोग वहां पे इलाज ना के बराबर कराते हैं, क्योंकि इलाज कराएंगे फिर भी दिक्कत है, लेकिन गरीबों को यहाँ पे सबसे ज्यादा दिक्कत होता है क्योंकि उसके पास ना ही पैसे हैं और पैसे नहीं रहने के कारण वे अच्छे अस्पताल में अपना इलाज भी नहीं करा पाते हैं। और सदर में जाएंगे तो वहां का स्थिति भी उसी प्रकार है। वहीं पे हमारे झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री श्री banna gupta जी का Video Viral भी होता है और उसमें कहते हुए मिलते हैं, दूसरे बिंदुओं पर चर्चा करते हुए मिलते हैं, उनको स्वास्थ्य की चिंता नहीं है, राज्य भर में जितने भी अस्पताल हैं उस अस्पतालों की स्थिति के बारे में चिंता नहीं है। आप उनके भाषणों को सुनेंगे, आप उनके बातों को सुनेंगे तो आपको लगेगा कि वास्तव में आज हमारे झारखंड के मंत्रियों में कुछ परिवर्तन करने की जरूरत है। और खास करके आप कुछ मंत्री देखेंगे तो विशेष मंत्री पता नहीं वो कैसे बने हुए हैं। आज के झारखंड की सत्ता किनके हाथों में है ये देख करके आपको भी आश्चर्य लगेगा। और आज मैं आपको जो Video दिखाने वाला हूं, इस Video से आप कहेंगे कि आखिर झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री क्या कह रहे हैं और क्या कर रहे हैं, उनके एक्टिविटी से भी आपको पता चलेगा कि आखिर झारखंड का विकास स्वच्छता में और स्वास्थ्य में कैसे अच्छा हो सकता है, झारखंड का विकास कैसे हो पाएगा इस प्रकार के मंत्रियों से। यहां से आप देख पाएंगे सारा कुछ। वहीं पे banna gupta जी हिंदी से शुरू करते हैं बोलने और हिंदी से लेकर के अपने क्षेत्रीय भाषा में आ जाते हैं, फिर धीरे-धीरे अंग्रेजी में बातें करने लगते हैं और देखते ही देखते बांग्ला, उड़िया सब कुछ बोलने लगते हैं। अब बताइए कि इस प्रकार के नेता और इस प्रकार के मंत्री आखिर किस प्रकार से कर पाएंगे झारखंड का विकास। आज हमें एक अच्छे राजनेता की जरूरत है, एक अच्छे स्वास्थ्य मंत्री की जरूरत है, जहां पे गरीबों के सवालों को लेकर के और गरीबों के विकास को लेकर के यदि मुद्दा बनाया जाए तो सरकार बेहतर कदम उठा पाएगा और झारखंड का विकास हो पाएगा। अब आप ही देख लीजिए यहां से झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री श्री banna gupta जी का ये Viral Video.
यदि उससे कुछ हट के यदि आपको पूछना है तो पूछिए।
ये पूछना चाह रहे थे कि आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक करके अब जो बची खुची जो पाबंदियां हैं उसको खत्म करने का समय नहीं आ गया क्या?
कल, कल हम लोग एक बजे करेंगे आपदा प्रबंधन की बैठक और उसमें जो भी, अ, विचारण करने के उपरांत, अ, जो यथाउचित निर्णय होंगे वो लिए जाएंगे। ठीक है, विशेष कुछ नहीं है।
और कुछ विशेष?
हम लोगों ने, अ, अ, प्रार्थना किया है, सीएम साहब से निवेदन किया है कि हमारे पुलिस के लोगों को जो है छुट्टियों में बढ़ोतरी किया जाए। उन लोगों को जो है, अ, छुट्टियां नहीं हो रही है, इसके कारण अवसाद में वो चले जा रहे हैं, तो उनके साथ जो है ये छुट्टी वगैरह उनका बढ़ाया जाए, इसको लेके हमने कैबिनेट में बात रखा है। और कुछ है
राज्यपाल महोदय ने, एक मिनट एक मिनट, राज्यपाल महोदय
नहीं? देखिए, पुलिस वाला लोग मारा है, हमको नेता बनाया है, तो उसका कुछ मेरा ऊपर तो कर्जा है ना जी, तो उसका तो कुछ करना होगा कि नहीं करना होगा?
सर कह रहे हैं कि राज्यपाल
कौन चीज़ के लिए? अरे धमकी धुमकी, हम बनिया का बेटा है, बैकवर्ड का बेटा है, हम क्या धमकाएंगे किसी को? लेकिन निवेदन करना होगा ना, बोलना होगा ना भाई, कार्यकर्ता के लिए, जनता के लिए, उसी के लिए ना जनता चुनी है कि क्या करें, कंबल ओढ़ के सूत जाएं।
अच्छा, पंचायती चुनाव के लिए आप लोगों ने हरी, हरी झंडी दे दी है, क्या दलगत होगा कि क्या होगा?
लीजिए, अब देखिए इस पर जो है वो पंचायत हमारे जो है मंत्री जवाब देंगे आपको। यदि if you want ask any other type of question so you will be ask, but इसके बाद नहीं जाना।
Sir, the law and order situation in Jharkhand is very grim as the governor has complained about it.
नहीं, ठीक है, यदि as soon as possible our chief minister is very clear to that कि how we make a good law and order, so we will be, we know we are belong our लोकतंत्र। लोक इज नीति एंड नैतिकता एंड तंत्र इज मजबूती। तो दोनों जो है, तंत्र चलेगा शक्ति के साथ और लोक चलेगा नीति के साथ। तो नीति हम लोग ठहरे हैं नीति करने के लिए, और शासन ठहरा है कि गुंडा मवाली बदमाश यदि नहीं मानेंगे, उपद्रव करेंगे तो विधि सम्मत कड़ी से कड़ी कार्रवाई सुनिश्चित करके जेल के सलाखों में भेजे जाएंगे।
सर, जो मोराबादी में हुआ सर, आपकी सरकार ने जो निर्णय लिया, मोराबादी की घटना के बाद जो सरकार ने आपका निर्णय लिया प्रशासन ने कि
हाँ?
अरे भाई हम क्या करें, गलत फ्रेम में अपने है
जहां गोली चले उसको खाली कराए, तो इस युक्ति पर।
देखिए, ऐसा है ना कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि अब कुछ तो पर्दा है, पर्दा पर्दा में रहने दो, अब हर बात ही बता देंगे तो फिर।
अच्छा अच्छा मंत्री जी, मंत्री एक एक मिनट।
हाँ
अरे वो कल बैठक है।
हाँ, कल कल आपदा की बैठक है, उसमें हम लोग जो है नीतिगत निर्णय लेंगे।
मंत्री जी, इंग्लिश बोले वो तो ठीक है, लेकिन आप भोजपुरी में जो बोले उसको लेकर
तो भोजपुरी भोजपुरी में मतलब भोजपुरी बोले से तो मन मिजाज हरियर हो जाला, तो का दिक्कत बा भोजपुरी में? हमनी तो सब जात बिरादरी के सम्मान करी के बा, तो में का दिक्कत बा? रउआ के दिक्कत बा नहीं? नहीं कनु तो ठीक बा।
ए, बांग्ला भी बोल दीजिए।
और बंग आँ? আপনারা বাংলাতে কথা করতে পারবে না? আমার সাথে যোগাযোগ করো, আমি বাংলাতেই যোগাযোগ করব। কি দাদা?
कितना भाषा जानते हैं आप?
अरे भाषा की बात नहीं है, सबसे मोहब्बत है।